नमस्कार तो शाहिद कपूर और कृति सेनन की TERI Baaton Mein Aisa Uljha Jiya के तीन दिन का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन आ चुका है। खैर, इस मूवी का जो बजट है उस हिसाब से अगर ये मूवी लाइफ टाइम में पिचानवे करोड़ कमाती है तो ये मूवी हिट होगी, अगर पिचासी करोड़ कमाती है तो ये मूवी एवरेज रहेगी। बट इस मूवी का पहले तीन दिन का कलेक्शन आ गया है। जो डे वन का कलेक्शन इस मूवी का था वो था छः करोड़ बयासी लाख का, जो कि मोडेस्ट माना जा रहा था कि ठीक है भाई। और दूसरे दिन का जो कलेक्शन था वो करीब नौ करोड़ का था, क्योंकि सैटरडे आ गया था, तो जिस वजह से मूवी ने अच्छा जंप दिखाया था। बट फिर आया संडे, संडे को एक्सपेक्टेड था कि मूवी बहुत अच्छा करेगी, मतलब बड़ा जंप दिखाएगी नौ करोड़ साढ़े नौ करोड़ से, क्योंकि वो संडे था भाई। बट ऐसा नहीं हुआ, मूवी ने डबल डिजिट तो क्रॉस किया। मूवी के अब जो कलेक्शन है वो संडे का साढ़े दस करोड़ का रहा और टोटल कलेक्शन जो इंडिया में है वो सत्ताईस करोड़ का रहा। अगर वर्ल्ड वाइड बात करें तो करीब छत्तीस करोड़ का इस मूवी का कलेक्शन रहा। और, और शाहिद कपूर की जो इससे पहले वाली रिलीज थी जर्सी मूवी, उस मूवी ने टोटल कलेक्शन वर्ल्ड वाइड उन्नीस करोड़ लाइफ टाइम किया था, जिससे ये आगे निकल चुकी है अपने तीसरे दिन ही। और अगर कृति सेनन की बात करें तो उनकी लेटेस्ट मूवी थी गणपत। गणपत दो सौ करोड़ के बजट की बताई जा रही थी, मतलब बहुत ज़्यादा बजट की बताई जा रही थी, और उस मूवी ने टोटल कलेक्शन किया था केवल तेरह करोड़ रुपए, तो उससे भी ज़्यादा ये कलेक्शन हो चुका है। खैर, इस मूवी का अब मंडे टेस्ट होने वाला है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर मंडे टेस्ट में ये मूवी फेल हो जाती है तो ये मूवी फ्लॉप हो जाएगी। और अगर मंडे टेस्ट में ऐसा होता है कि मंडे वाले दिन अगर ये चार पाँच करोड़ एवरेज रखे और फिर पूरे हफ्ते ये चार पाँच करोड़ ही निकाल देगी, अगर चार पाँच करोड़ इसने मंडे को रख दिया तो फिर, अ, सैटरडे संडे को ये मूवी सात आठ करोड़ का कमा के अपना लगभग जो बजट है वो कवर करके और उसके बाद मूवी हिट हो जाएगी। एक बड़ी बात यह है कि अगले एक महीने तक कोई भी बड़ी मूवी इस बीच में नहीं आएगी, जिसकी वजह से ये मूवी लॉन्ग रन कर पाएगी। और दूसरी चीज़ ये है कि साथ के साथ ऋतिक रोशन की फाइटर है। आप सोचोगे कि भाई एक मूवी है, दूसरी मूवी रिलीज हो रही है, तो उस वजह से फाइटर को नुकसान हो सकता है ऋतिक रोशन को, मगर ऐसा नहीं है। मू-, मूवी को फ़ायदा ही होगा ऋतिक रोशन की, क्योंकि, अ, अब क्या रहेगा ना कि लोग ये वाली मूवी देखने आएंगे शाहिद कपूर की, और साथ के साथ उनको ये दिखेगा कि अच्छा ये भी लगी हुई है फाइटर, अगर उन्होंने नहीं देखी होगी, और अगर उनके पास टाइम कम होगा या फिर टाइम नहीं होगा कोई और मूवी देखने के लिए, उस मूवी के शो का इंतज़ार करने के लिए, तो वो फाइटर की ही बुकिंग करा लेंगे, जिस वजह से फाइटर को भी इस चीज़ से फ़ायदा है।